Hello friends, this is Kirti and welcome to my channel positive path with Kirti. Covid ने हमें बहुत सारी चीज़ों से इंट्रोड्यूस किया, उनमें से एक है गिलोय का प्लांट। गिलोय का प्लांट वैसे तो जो लोग Ayurveda से जुड़े हुए हैं वो लोग गिलोय के प्लांट के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, गिलोय की जो भी बेनिफिशियल प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बारे में जानते हैं। लेकिन हम लोग गिलोय के बारे में कोविड से ही जानना हमने शुरू किया कि किस तरीके से ये कितना ज़्यादा हमें हेल्थ बेनिफिट देता है, कितना अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है, स्किन के लिए हमारी कितने कितना अच्छा है ये प्लांट। इसके लीव्स को चू करके इसका जूस बना के अगर हम पियेंगे तो अर्थराइटिस वालों के लिए कितना ज़्यादा ये बेनिफिशियल है। धीरे धीरे करके हमने बहुत कुछ गिलोय के बारे में जाना। गिलोय जिसे Amrita या फिर Guduchi के नाम से भी जाना जाता है और भी बहुत सारे अलग अलग नाम हैं इसके। तो आज हम लोग इस video में इसी प्लांट के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से हम लोग अपने घरों में गिलोय को लगा सकते हैं और इसकी हेल्थ बेनिफिट्स को एंजॉय कर सकते हैं। गिलोय जंगलों में और झाड़ियों में पाया जाने वाला herbal plant है और ये बहुत ही ईजिली ग्रो कर जाता है, बिल्कुल किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इसे, किसी भी तरह के सॉइल में ये ग्रो हो जाती है। मैं ये इस ये जो प्लांट है इसे मैं बस टेन रुपीज़ में लेके आई थी। वैसे ये आराम से एक छोटी सी कटिंग से भी आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं, बहुत आराम से लग जाती है। इवन अगर आपने इसकी छोटी सी कटिंग ला के एक पॉट पे भी रख दिया तो वहीं में ये अपनी रूट्स को निकालने लगती हैं और वहीं पे ये प्लांट ग्रो कर जाता है। तो पॉटिंग मिक्स की अगर मैं बात करूं तो इसे बिल्कुल किसी भी तरह के पॉटिंग मिक्स में आप लगा सकते हैं। बस थोड़ी ड्रेनेज अच्छी होनी चाहिए, वैसा कुछ खास नहीं है, बहुत ज़्यादा इसे खाद भी नहीं चाहिए। साल में दो बार आप इसे फर्टिलाइज करेंगे, इनफ है। और कुछ लोगों को प्रॉब्लम आ सकती है गिलोय को पहचानने में, तो गिलोय बिल्कुल पान के बेल जैसी, पान के पत्ते जैसी होती है, ये बेल होती है, तो उससे आप पहचान सकते हैं। एक बहुत ही अमेजिंग चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, ये देखिए जैसे बैनियन ट्री में रूट्स निकलती हैं ना ब्रांचेस से, वैसे ही गिलोय के प्लांट में भी इस तरीके से इसके स्टेम से, ब्रांचेस से रूट्स निकलती हैं। मैं बहुत अमेज्ड हूँ सही पूछे तो इसको देख के, क्योंकि मैंने खुद ही नहीं देखा था। मेरे मेरे पास ये प्लांट तीन सालों से है पर मैंने नहीं देखा था, लेकिन जब मैंने देखा तो बिल्कुल सही में अमेज्ड हूँ मैं कि ये जो रूट्स हैं, यही रूट्स कहीं भी अगर ज़मीन में, कहीं भी मिट्टी में, सॉइल में ये टच हो जाएंगी तो वहीं से फिर से एक नया प्लांट निकल जाएगा। तो इस तरीके से सारे अपने ब्रांचेस से इस तरीके से गिलोय का प्लांट जो है रूट्स निकालती है। अगर मैं आपको बात करूं कि इसको कौन से इसमें डिजीज़ आते हैं तो देखिए जहाँ जिसका नाम ही Amrita है उसको क्या प्रॉब्लम होता है, जिसको हम लोग खुद ही इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, तो फिर इस प्लांट को खुद क्या प्रॉब्लम, तो बहुत ही कम इसमें डिजीज़ का अटैक होता है। चांसेस बिल्कुल मैंने मेरे प्लांट में आज तक नहीं हुए हैं। चार साल से ये प्लांट मेरे पास है तो मेरे प्लांट में तो ऐसा कोई डिजीज़ का अटैक नहीं हुआ है। आ, बिल्कुल लेयरिंग वाला सिस्टम ये फॉलो करता है कि रूट्स इसकी टच होती हैं सॉइल में और सॉइल से वहीं से एक नया प्लांट बिल्कुल निकल के आ जाता है। थोड़ा ओवर वाटर से इस प्लांट को बचाना होगा, बहुत ज़्यादा इसे वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं है। दो वाटरिंग के बीच में आप डिफरेंसेस रखेंगे। एक चीज़ और है कि ये जो प्लांट है वो winter में बिल्कुल dormancy में चला जाएगा, वो बिल्कुल डॉर्मेंट हो जाएगा ये प्लांट आपका। तो उस समय ये क्या करेगा कि अपने सारे लीव्स को येलो कर देगा, लीव्स ड्रॉप कर देगा, तो लगेगा जैसे अब ये चलेगा ही नहीं, बिल्कुल डेड हो गया है। तो वैसे में आप क्या करेंगे कि बस उसकी सारी जो डेड ब्रांचेस हैं उनको कट कर देंगे और उस प्लांट को एज it is छोड़ देंगे। जब नेक्स्ट सीजन जब स्प्रिंग आएगा तो हम हम लोग जब गर्मी की तरफ बढ़ रहे होंगे उस समय ये फिर से नई शूट्स लेके आएगा, बिल्कुल फिर से स्प्राउटिंग इसमें शुरू हो जाएगी, नई नई शूट्स आने लगेंगी और फिर से बस छः महीनों में ही पूरे समर में मैं कहूँगी अक्टूबर तक अक्टूबर तक ये इतनी तेजी से ग्रोथ करेगा कि आपने शहरों में भी देखा होगा कि बिजली के तारों पे आपने देखा होगा गिलोय को चढ़े हुए। अगर आपके पास गार्डन है और गिलोय है तो कोशिश करिए कि कड़ी पत्ता, मीठा नीम या फिर नीम के पेड़ पे गिलोय की ब्रांचेस को चढ़ाएंगे तो वो बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि वो गिलोय नीम कहलाती है और उसकी बेनिफिट्स और ज़्यादा मिलती हैं हमें कि नीम्स की भी बेनिफिट मिलेंगी और गिलोय की भी बेनिफिट मिलेंगी। तो गिलोय नीम बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे हेल्थ के लिए। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मैंने गिलोय की वाइन को अपने विंडो पे चढ़ाया है। तो विंडो पे मैं इस वजह से चढ़ा रही हूँ कि ये बिल्कुल फैल जाए मेरे विंडो पे और बहुत ही खूबसूरत सा एक कर्टन जैसा बन जाएगा और नेट जैसा बन जाएगा। तो ग्रीनरी भी रहेगी मेरी विंडो पे और Amrita है तो जो भी हवा आएगी घर के अंदर वो शुद्ध होके आएगी। तो इस वजह से मैंने इसे अपनी विंडो पे चढ़ाया है। तो लोग इसे कर्टन जैसे भी अपने घर के दीवालों पे चढ़ाते हैं। तो अगर अभी आप न्यू गार्डनर हैं तो ये बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, तो कहीं से भी आप कटिंग लाइए, मानसून आने वाला है और बिल्कुल गार्डनिंग के लिए इसे ट्राई करिए। न्यू गार्डनर के लिए बहुत अच्छा है, प्लांट भी लग जाएगा और आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट video में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तो प्लांट लगाइए, मानसून आने वाला है, नई नई एक्सपेरिमेंट्स करते रहिए। तो चलिए मिलती हूँ मैं नेक्स्ट video में। Till then bye, take care, happy gardening.